आज आपके लिए लेकर आ गई हूँ गेली कोफ़ती की सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा डिलिशियस है ये कोफ़ती इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि आपको लॉकी की कोफ़ते विसके आगे फीके लगेंगे जी हाँ और ये बहुत ज़्यादा स और ये सबजी भी बहुत चल्दी बन जाती है वीडियो को लास्ट तक देखना और अकर अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगए तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को भी लाइक करना और ये टेस्टी सी सबजी छट पर चरूर बना कर ट्यार करना तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिना किसी देरी के कच्चे के लेके कोफते सबसे पहले हम ग्रेवी बनाएंगे और उसके लिए एक कड़ाए में दो बड़े चमश देल लेंगे फिर इसमें डालेंगे हींग, सौफ, जीरा, हरी मेची, पिसी हुई मुंगफली, एक चमश और एक चमश ही बेसन और इन सबको अच्छे से हमें एक मुंगफली का कलर गोल्डन गोल्डन न हो जाए एक मुंगफली इसे लगातार चलाते रहेंगे, बेसन और मुंगफली इस ग्रेवी में होना बहुत जरूरी है ताकि ग्रेवी का टेक्शर बहुत ही अच्छा आएगा और आप इसमें डाल देंगे दो पेसे हुए टामाटर अच्छे से मिक्स करेंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे और फिर जब तक एक मिट के लिए ही इससे मिक्स करना है, मतलब चलाते रहना है, फिर डालेंगे हम मसाले, लाल मिर्शी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और कश्मीरी लाल मिर्श पाउडर भी डाला है, अच्छे से इस मसाले को भूनेंगे, आप ध्यान रखिएग कि इसमें बेसान है, मुंग फली भी है, तो इससे चलाते रहेगा, वरना ये कडाई से चिपक जाएगा, फिर इसमें डालेंगे गरम मसाला, थोड़ी सी कसूरी मैती, हाथ से क्रश करके, जब इसमें से ओल सेपरेट होने लगे, और कसूरी मैती भी इसमें भुन जाएगे, तो टेस्ट और भी जदा अच्छा होगा, आपके पस नॉने स्टिक कडाई हो, तो बेफिक रोकर काम करेगा, अगर अलमिनियम की या स्टील वाली कडाई हो, तब तो इसको चलाना ही पड़ेगा, अब इसमें डाल देंगे हम करम बाला पानी, मतलब करम पानी, योई इसलि हैं, गाड़ी या पतली वापके उपर है, तो मैंने आपर धाई किलास पानी डाला है, और इसे आप एकतम स्लो कैस पर उबलने के लिए रखेंगे, आप हम कोफते बनाने की त्यारी करते हैं, तो इसके लिए मैंने तीन केले लिए हैं, कोकर में इने पहले उबाल लिया था और इनके छोटे-छोटे से पीस करेंगे, ध्यान रहें कि ये केले सिर्फ उबले हुए होना चाहिए, एकतम बहुत जादा उबले नहीं होना चाहिए, मतलब ये ड्राय रहना चाहिए, हो जाते ना गीली-गीले से वैसे नहीं होना चाहिए, तभी आपके गुफते कर लिया है, आप डालेंगे इसमें बहुत सारा हरा धनिया, हरी मिर्ची, हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ी से हीम, और थोड़ी सी सौफ, थोड़ा सा गरम मसाला, और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और डाला है एक चमच बेशन और एक चमच घी घी इसलिए ताकि ये कोफते बहुत जादा सॉफ्ट बनेंगे और अच्छे से अंदर तक सिख जाएंगे तो अच्छे से इने मिक्स करना है और पूरा अच्छे से मसल लेना है और हाँ ध्यान रखना कि जो ग्रेवी आपने पकने के लिए छोड़ी ह अगर आपको लगता है कि आपका केली का मिक्षर कीला हो गया है तो आप इसमें बेशन डाल देना और कोफते बनाने के लिए मिक्षर तैयार कर लेना तो यहां देखिए हमेंने च्छोटी-च्छोटी सी बॉल्स बनाना शिरू कर दिया है और यह बॉल्स बहुत जादा आस के लिए भी रेसिपी लेकर आए हो बहुत ही जादा टेस्टी है तो इसी तरह से मैंने ना सारे ही कोफते बनाकर त्यार कर लिए हैं मुझे लग रहा था कि आपको कोफते दिखेंगे इसलिए मैंने प्लेट ऊपर रख ले तो यहां देखिए अच्छे से मैं इसको गोल-ग ढ़ने अच्च्छे से बेसन लिएए लिए पर बिलेशिकी गड़ानाना है बस ऐसे को टोर आप कोफते को बस चिपक जाएगा और मीडियम फ्लेम तो और तेल हीले होना चाहिए भाए हला вм Pas यहीं तलने है तो मीडियम तो चाहिए उपन हुआ है मेहने दें फिर आप इसमें कर्चे चलाए और आराम से इने फ्राइग करें बहुत आराम से इनके साथ बहुत जादा कुछती मत लड़ना नहीं तो यह फूट जाएंगे तो देखिए हमारे कोफते अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है कितनी जाद अच्छे लग रहे ना बहुत साधा ना डालें तो देखिए मैंने बागी दूसरे जो कोफते थे 5-6 बच्चे थे वो मैंने अप तेल में डाल दिये और इनको भी कोल्डन कलर आने तक हमें अच्छे से फ्राइ कर लेना है तब तक हमारी ग्रेवी भी रेडी हो गई है अच्छे से उबल चुकी है ध्यान रखना कि अगर 5-7 मिट से ज़्यादा हो जाते हैं ग्रेवी को बलते हो तो गैस बन कर देना और जब कोफते डलने का टाइम है तब वापस से गैस अन कर लेना तो यहां देखिए मैं इसमें होल करने वाली थी ताकि अंदर तक ग्रेवी जाया पर यह इतनी ज़्या सके तो अब मैंने सारे कुफते इसमें डाल दिये हैं और सिर्फ तीन से चार मिट तक ही अब इस सब्जी को हमें पकाना है हलके हलके से चलाते रहना और 5-7 मिट बात हमारी सब्जी एक तम खाने के लिए बन कर त्यार हो जाएगी तो अब कर देते हैं गैस पंद और चलते ह सब्जी को सजाने के लिए तो देखिये मैंने सब्जी को निकाल लिया होए लकी सी दीकी ग्रेवी जारू तरफ फ्ली कर ट्यार ओ गई है बिना प्यांज लेसं के हमने ये सब्जी बनाई है कुई भी सक्ता है बड़े आरहम से इसको खा सकता है बहुत जधा टेस्टी ये सब्जी है तो आप भी बनाइए खाइए और सब को खिलाए आपके घर में सब को पक्का पसंद आएगी कभी भी आपके घर महमान आए तो यह सबची आप जरूर बनाना वो शौक्ट हो जाएंगे कि अर यह क्या है इतनी जादा टेस्टी सच में बहुत जादा टेस्टी है वीडियो अच्छे लगे हो तो प्लीज लाइक करन करना चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना वैल एकन पर क्लेक करना तक कि मेरी अगले वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और के लिए की कोफते की जो सौफ्टनेस आप देख रहे हैं इसको देखते हैं जरूर जाना क्योंकि बहुत जादा सौफ्ट है व अवाचीं